Hello everyone, welcome to my YouTube channel A H helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Assignment Submission करने के गाइडलाइंस के बारे में। जैसा कि आप लोग को पता है कि IGNOU ने दिसंबर दो हज़ार तेईस टर्म एग्जाम के लिए Assignment Submission करने की फैसिलिटी स्टार्ट कर दी है। IGNOU के जितने भी Study Centre हैं वहां पे Offline Mode में Assignment Submission लिया जा रहा है, लेकिन कुछ कुछ Regional Centre ऐसे हैं जहां पे Assignment Submission करने का Online Guidelines रिलीज किया जाता है, जहां पे आप लोग चाहे तो Offline भी सबमिट कर सकते हो या फिर Online भी सबमिट कर सकते हो। लेकिन Online Assignment तभी आप सबमिट कर सकते हो अगर आपके Regional Centre की तरफ से गाइडलाइंस रिलीज किया जाए तब, ठीक है। इससे पहले ऑलरेडी Shimla Regional Centre ने Online Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज किया था, जिसमें आप लोग को बताया गया था कि आप लोग गूगल फॉर्म के माध्यम से Assignment सबमिट कर सकते हैं। ना जो लेटेस्ट Regional Centre है जिन्होंने Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज किया है वो है Delhi-3 Regional Centre and Mumbai Regional Centre. Delhi-3 Regional Centre के काफी स्टूडेंट हैं जो Online Assignment Submission करने का गाइडलाइंस का इंतजार कर रहे थे, तो फाइनली Delhi-3 Regional Centre की तरफ से Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज कर दिया गया है, जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Now Delhi-3 Regional Centre में हमेशा से ही जितने भी Study Centre हैं Delhi-3 Regional Centre के अंडर में, वहां पे I mean study centre wise आपको गाइडलाइंस बताया जाता है कि कौन से Study Centre के अंडर में आपको किस मोड में Assignment सबमिट करना होगा। ज्यादातर Regional Centre में ऐसा होता है कि एक गाइडलाइंस रिलीज किया गया एंड वही सभी Study Centre पे एप्लीकेबल रहता है, लेकिन Delhi-3 में खासकर Study Centre वाइज आपको गाइडलाइंस बताया जाता है। तो यहाँ पे जितने भी Study Centre हैं सबके पास में आपको बताया गया है कि किस मोड में आपको Assignment सबमिट करना है। सबसे पहले यहाँ पे देखो आर्यभट्ट कॉलेज, और जहां जहां से अभी गाइडलाइंस रिलीज नहीं किया गया वहां पे अंडर प्रोसेस लिखा हुआ है। सबसे फेमस जो Delhi-3 Regional Centre का Study Centre है that is Motilal Nehru college, वहां से अभी गाइडलाइंस रिलीज नहीं किया गया है, वहां पे अभी अंडर प्रोसेस शो कर रहा है, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पे देखो भारती कॉलेज हो गया, शिवाजी कॉलेज हो गया, राजधानी कॉलेज हो गया, यहाँ पे जितने भी Study Centre हैं वहाँ पे आपको लिंक दिया गया है और बताया गया है कि आपको Assignment किस मोड में सबमिट करना है। आत्माराम सनातन धर्मा कॉलेज, वहाँ पे लिंक दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो इस तरीका से पेज ओपन हो जाएगा। वहाँ पे आप गूगल फॉर्म से अपना Assignment सबमिट कर सकते हो। यहाँ पे गूगल फॉर्म का भी लिंक दिया गया है, या फिर आप चाहे तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करोगे तब भी गूगल फॉर्म का पेज ओपन हो जाएगा। जैसे गूगल फॉर्म का पेज ओपन करोगे तो इस तरीके से आ जाएगा, जहां पे आपको पूरा प्रॉपर बताया गया है Assignment Submission करने से पहले क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो आप लोग Online और Offline दोनों ही मोड में Assignment सबमिट कर सकते हो, लेकिन अगर आत्माराम सनातन धर्म कॉलेज से आप बिलोंग करते हो तो आपको इस गूगल फॉर्म से अपना Assignment सबमिट करना होगा, ठीक है। सबसे पहले आप लोग को बताया गया कि जब भी Assignment सबमिट करोगे तो अपना वैलिड ईमेल आईडी देना, ताकि वहां पे आपका Assignment Submission का रिसीट मेल कर दिया जाए। दूसरा नंबर पे आपको बताया गया है कि हैंड रिटन Assignment ही सबमिट करना है, टाइप किया हुआ Assignment मत सबमिट कर देना। तीसरा नंबर में फ्रंट पेज में क्या क्या डिटेल होना चाहिए वो बताया गया है। हालांकि फ्रंट पेज के ऊपर मैंने ऑलरेडी डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है कि फ्रंट पेज कौन सा लगाना है एंड किस तरीके से फिलअप करना है, तो आप लोग चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं और यहाँ से ये फ्रंट पेज को डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो जो डिटेल दिया हुआ है वही वही एक्चुअली लगता है और वही चीज़ का जिक्र यहाँ पे भी आप लोग को किया गया। उसके बाद से चौथा नंबर में आप लोग को बताया गया है कि जो आप लोग Assignment का स्कैन कॉपी करोगे तो उसका जो पीडीएफ फाइल बनाओगे उसका साइज पच्चीस एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एंड जो Assignment का सीक्वेंस होगा तो सबसे पहले आएगा फ्रंट पेज, उसके बाद से आएगा IGNOU का I card, उसके बाद से क्वेश्चन पेपर, उसके बाद से Assignment. तो इसी सीक्वेंस में आपको अपना Assignment को स्कैन करना है, उसके बाद से पीडीएफ फाइल बना के अपना Assignment सबमिट करना है। जो पीडीएफ फाइल बनाओगे उसका नाम होगा एनरोलमेंट नंबर, आपका program code, course code, enrolment number dash आपका प्रोग्राम कोड डैश आपका सब्जेक्ट कोड, ठीक है। लास्ट डेट यहाँ पे तीस सितंबर बोला गया, लेकिन जैसे कि मैंने बताया था कि वो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक एक्सटेंड कर दिया जाएगा। उसके बाद से बोला गया है कि अगर आपने Online Assignment सबमिट कर दिया तो आपको हार्ड कॉपी अपने Study Centre पे सबमिट नहीं करना है और एक पेपर को एक ही बार सबमिट करो, बार बार एक बार गलती हो गया तो दूसरा बार, तीसरा बार इस तरीके से सबमिट मत करना, एक ही बार सब कुछ चेक कर लो, उसके बाद से ही सबमिट करना। कोई डिफिकल्टीज हो तो यहाँ पे मेल कर सकते हो, उसके बाद से आप अपना Assignment सबमिट कर देना। तो इसी तरीके से बाकी Other Study Centre का भी गाइडलाइंस दिया गया है। अगर ईमेल आईडी दिया गया है तो ईमेल से सबमिट करना है, अगर गूगल फॉर्म का लिंक दिया गया है तो गूगल फॉर्म से सबमिट करना है, और अगर बोला गया है कि हार्ड कॉपी सबमिट करने के लिए तो आप Offline जाके जहाँ पे जो जो टाइमिंग दिया गया वहाँ पे आप Assignment जाके सबमिट कर सकते हो। और जो अंडर प्रोसेस लिखा हुआ है वो कुछ दिनों में अपडेट हो जाएगा। इस पेज को हर बार Delhi-3 Regional Centre रिफ्रेश करता रहता है, तो जो भी Study Centre के पास में अंडर प्रोसेस शो कर रहा है तो आप लोग उसको आ, कुछ दिनों के बाद से फिर से चेक करना, जहां से लिंक एक्टिवेट कर दिया जाता है तो वहां पे बता दिया जाता है, या फिर अगर कोई भी यहाँ पे अपडेट ना हो तो आप लोग Offline जाके सबमिट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप लोगों ने देख लिया हर एक एक Study Centre वाइज यहाँ पे गूगल फॉर्म का लिंक दिया गया है, या फिर आपको ईमेल आईडी दिया गया है, या फिर हार्ड कॉपी में सबमिट करने के लिए बोला गया है। तो इसी तरह से आपको अपना Assignment सबमिट करना है। और अगर आपके Regional Centre की तरफ से कोई गाइडलाइंस रिलीज नहीं किया जा रहा है तो आप समझ लो कि आपको Offline Assignment सबमिट करना है, ठीक है। तो Offline हर एक जगह पे सबमिट होता है, अगर Online सबमिट करना है तो आपको गाइडलाइंस का इंतजार करना पड़ेगा। और मैक्सिमम Regional Centre के अंडर में जो जो Study Centre है वहाँ पे Offline ही Assignment Submission लिया जा रहा है। ओके, now Delhi-3 Regional Centre की तरफ से तो गाइडलाइंस रिलीज कर दिया गया। उसके अलावा Mumbai Regional Centre ने भी Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज किया है। तो अभी तक आ, तीन Regional Centre ने Online Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज कर दिया है, एक Shimla Regional Centre, Delhi-3 Regional Centre और Mumbai Regional Centre. इसके अलावा और आ, कुछ Regional Centre हैं जहां पे आने की उम्मीद है, कंफर्म नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ चांसेस है कि वहां से भी आ सकता है। जैसे कि पटना Regional Centre में हर बार आता है, इस बार भी चांसेस है कि आ सकता है। It all depend on the Regional Centre. उसके अलावा कोलकाता, दिल्ली वन, दिल्ली टू, ठीक है, ये आ, कुछ Regional Centre है जहां से Online Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज किया जा सकता है। पटना, कोलकाता, दिल्ली वन, दिल्ली टू। उसके अलावा बाकी अदर जितने भी Regional Centre हैं वहां से Online Assignment Submission करने का I mean उम्मीद एकदम ना के बराबर है, तो वहां पे आप लोग Offline ही Assignment सबमिट कर सकते हो। ओके, ना Mumbai Regional Centre की तरफ से जो गाइडलाइंस रिलीज किया गया उसको देख लेते हैं। इसमें भी सेम चीज़ आप लोग को बताया गया कि हैंड रिटन Assignment सबमिट करना है, और इसमें एक चीज़ बताया गया है कि आपको Assignment के हर एक एक पेज पे अपना इनरोलमेंट नंबर लिखना है और सिग्नेचर करना है, क्योंकि बहुत बार स्टूडेंट कहीं से खरीदते हैं उसी को सबमिट कर देते हैं, इसलिए वो Assignment आपने बनाया है, आपका है वो Assignment, इसलिए हर एक एक पेज पे आपको इनरोलमेंट नंबर लिखना है और सिग्नेचर करना है, ठीक है। उसके बाद से आपको इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस में बोला गया कि स्कैन सही से करने के लिए अगर आपका जो Assignment हुआ उसका स्कैन आपने सही से नहीं किया, अगर जो आप लिखे हो सही से समझ में नहीं आया तो उसको रिजेक्ट कर लिया जाएगा या उसमें मार्क्स नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग सही से स्कैन करना। एंड बाकी जो चीज़ें बताई गई है वो ऑलरेडी जो गाइडलाइंस इसमें दिया गया था वही सेम सेम ऑलमोस्ट चीज़ें हैं, तो इसको आप लोग खुद से भी पढ़ सकते हो। फर्स्ट पेज में ये डिटेल देना है, हालांकि आप लोग ये सभी डिटेल भी दे दोगे तो अच्छा होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको लिंक दे दिया गया गूगल फॉर्म का, वहाँ पे क्लिक करोगे तो इस तरीके से आपका गूगल फॉर्म का पेज इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अपना एनरोलमेंट पुट करना है, अपना name, email ID, mobile number, जो प्रोग्राम से बिलोंग करते हो उसको सिलेक्ट करोगे। उसके बाद से फिर अपना कोर्स कोड सिलेक्ट करोगे, जो जो कोर्स कोड है वो सारा चीज़ मेंशन किया गया है। हालांकि इतना करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हर एक ही प्रोग्राम का लिखना पड़ा होगा उन लोगों को। खैर वो सारा चीज़ जो जो सब्जेक्ट कोड का आप Assignment सबमिट करने वाले हो वो कोर्स कोड को यहाँ पे सिलेक्ट करोगे। उसके बाद से अपना Assignment का पीडीएफ फाइल जो है यहाँ से अटैच करोगे, ऐड फाइल के ऊपर क्लिक करके मैक्सिमम हंड्रेड एमबी का साइज दिया गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और इसमें ज़्यादा तामझाम नहीं किया गया है Mumbai Regional Centre के गूगल फॉर्म में, बस आपको अपना इनरोलमेंट नंबर लिखना है, नेम लिखना है, email ID, mobile number, program code, subject code select करना है। उसके बाद से पीडीएफ फाइल को अटैच करके उसके बाद से अपना Assignment सबमिट कर देना है। और बाकी अगर आपको प्रॉपर पूरा तरीके से पढ़ना है तो इसको पढ़ सकते हो, लेकिन सेम वही चीज़ें हैं, ठीक है। आ, हाँ, एक चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि आ, हर सब्जेक्ट के लिए, आई मीन मान लो अगर किसी का एमपीएस है, मास्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस, तो एमपीएस वन टू थ्री फोर चार पेपर है उनका, तो चारों पेपर के लिए आपको अलग अलग गूगल फॉर्म को फिलअप करके उसके बाद से सबमिट करना होगा। एक ही साथ सभी पेपर का Assignment सबमिट नहीं कर सकते, आपको अलग अलग हर एक एक पेपर के लिए सबमिट करना होगा, बाकी सब चीज़ सेम है, ओके। हालांकि इसके ऊपर मैंने भी वीडियो बनाया हुआ है कि गूगल फॉर्म से कैसे Assignment सबमिट करना है, तो आप लोग चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं। Assignment कैसे बनाना है उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं। फ्रंट पेज के ऊपर भी वीडियो बनाया हुआ है। इस बार Assignment कौन सा बनाना है, बाईस तेईस का बनाना है या तेईस चौबीस का बनाना है, इसके ऊपर भी वीडियो बनाया हुआ है मैंने, वो भी आप लोग देख सकते हो। साथ ही साथ Assignment सबमिशन करने का लास्ट डेट जैसे मैंने बताया कि एक्सटेंड किया जाएगा थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक, एंड तब तक आप लोग Assignment सबमिट कर सकते हो, उसके ऊपर भी मैंने क्लैरिफिकेशन वीडियो बनाया हुआ है। तो हर एक एक चीज़ के ऊपर आप लोग को वीडियो देखने को मिल जाएगा, बस आप लोग चैनल के साथ बने रहिएगा, कोई भी प्रॉब्लम आप लोग को फेस नहीं करने पड़ेगी IGNOU में हर एक एक चीज़ के रिलेटेड, ओके। तो ये सब इस वीडियो में IGNOU की तरफ से, आई मीन दो रीजनल सेंटर की तरफ से Assignment सबमिशन करने का गाइडलाइंस रिलीज किया गया है, एक Delhi-3 regional centre, Mumbai regional centre, उसके बारे में आप लोग को बता रहा था, and already Shimla regional centre की तरफ से गाइडलाइंस रिलीज किया जा चुका है, एंड बाकी Other Study Centre जहाँ पे सॉरी Regional Centre जहाँ पे Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज नहीं किया गया, वहाँ पे आप लोग Offline Mode में ही सबमिट कर सकते हो। और बाकी जो चार Regional Centre हैं, कोलकाता, पटना, दिल्ली वन, दिल्ली टू, उनके तरफ से अभी रिलीज नहीं किया गया। अगर रिलीज किया जाएगा तो मैं आप लोग को चैनल पर बताऊंगा, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। सो ये सब था इस वीडियो में। Thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.